हेलो दोस्तों, welcome to civil, civilmantraa। मैं हूं anupam। आज का दोस्तों जो हमारा टॉपिक है वह है stream function. कि हमारा stream function क्या होता है, पहले मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो हमारा stream function होता है वह ओनली टू डायमेंशन के लिए एप्लीकेबल है, ना कि थ्री डायमेंशन के लिए। ठीक है, ओनली क्या है, टू डायमेंशन के लिए एप्लीकेबल है, यानी एक्स के लिए और वाई के लिए। ओके, अब हम बात करते हैं इसके डिफिनीशन के बारे में। अगर आपकी इसकी डिफिनीशन समझ में आ गई तो आपको समझ में आ जाएगा कि stream function हमारा कहता क्या है और इसकी क्या प्रॉपर्टी होती है। तो stream function हमारा क्या कहता है कि stream function is scalar function, ये हमारा स्केलर फंक्शन होता है of space and time such that, यहां समझिएगा, such that its partial derivative with respect to any direction give the velocity component at right angle to the direction. कहने का मतलब एक डायरेक्शन मैंने एक्स माना, एक वाई माना, this is the right angle. इस कंडीशन में जो हमारा stream function होता है इसको हम क्या साई से डिनोट करते हैं, ये भी याद रखना, साई से। अब हमारा जो फंक्शन है वो किसके एंगल में, एक्स के है और वाई के है। अब इसका हम क्या करते हैं, पार्शियल, पार्शियल डेरिवेटिव लेंगे with respect to any section, किसमें, वेलोसिटी के कंपोनेंट में। मैंने मान लिया जो एक्स का वेलोसिटी मैंने मान लिया माइनस we रहेगा और जो वाई का है ये यू रहेगा। ठीक है, तो इस तरीके से पार्शियल डिफ्रेंशिएट किया मैंने इस साई का, तो डेल साई एक्स के रिस्पेक्ट में क्या होगा, माइनस we, और वाई के रिस्पेक्ट में हमें क्या मिलेगा, यू। ये आपको रिजल्ट याद रखना है, यही हमारा कहलाता है stream function. ओके, अब देखते हैं कुछ इसकी प्रॉपर्टी के बारे में। इसमें क्या है, हमने पढ़ा था कंटिन्यूटी इक्वेशन। अगर आपने कंटिन्यूटी इक्वेशन का दोस्तों वीडियो नहीं देखा तो मैं लिंक में प्रोवाइड करा दूंगा दोस्तों, आप जरूर देख लेना। ठीक है, तो हमारी कंटिन्यूटी इक्वेशन क्या होती है, टू डायरेक्शन के लिए, टू डायमेंशन के लिए delta U, delta U upon del x plus delta V upon del y equal to the zero. तो यू की वैल्यू हम पुट करते हैं और वी की वैल्यू पुट करते हैं। हमने यू की वैल्यू पुट किया साई के टर्म में वाई में, ये यू का वैल्यू हो गया, और इसी तरह v का वैल्यू भी पुट किया, ये मैंने v का वैल्यू फाइंड हो गया। ठीक है, ये हो गई हमारी कंटिन्यूटी इक्वेशन के लिए। इसमें दो चीजें पूछना है, पूछता है आपसे, एक पूछता है रोटेशनल फ्लो कंपोनेंट के लिए, एक पूछेगा फॉर इरोटेशनल के लिए। देखो अब रोटेशनल की कंडीशन क्या होती है, जो हमारा ओमेगा जेड होता है ना रोटेशनल के लिए, वो होता है one upon two del V upon del x, partial differentiation क्या है, minus partial differentiation d U upon d y. Okay, तो ये हमें क्या होता है, रोटेशनल कंपोनेंट के लिए होता है। अब हमें क्या करेंगे, यहां से v की वैल्यू को पुट करेंगे और u की वैल्यू पुट करेंगे। बार बार u और v की वैल्यू ऑलरेडी हमने निकाला है। देखो u की वैल्यू, u की वैल्यू और v की वैल्यू दोनों को क्या किया मैंने, पुट किया माइनस का साइन के साथ। तुम्हारा जो रिजल्ट निकला वह निकला minus one upon two Double differentiation psi del x square plus double differentiation psi del y square, ठीक है। ये हमारा होता है रोटेशन की कंडीशन रोटेशनल कंपोनेंट के लिए। अगर हमारा फॉर इरोटेशनल है तो उस कंडीशन में क्या होता है, जो हमारा ओमेगा जेड है ना वो हमारा जीरो लिया जाता है, ठीक है। तो जब ओमेगा जेड जीरो लिया जाएगा तो जो हमारी इक्वेशन है वो हमारे लैप्लास इक्वेशन अगर आपने पढ़ा होगा तो ये हमारा लैप्लास इक्वेशन को क्या करता है, फॉलो करता है। अगर ये लैप्लास इक्वेशन को फॉलो करता है तो हमारा जो फंक्शन होगा हमारा फंक्शन कहलाएगा stream function कहलाएगा। कैसा फंक्शन कहलाएगा, stream function कहलाएगा फॉर the irrotational flow के लिए। अब इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है, देखो जो हमारा साई होता है, जो हमारा मतलब stream function होता है, वो हमें बताता है कि हमारा फ्लो क्या है, रोटेशनल है या फिर इरोटेशनल है, ठीक है। पहली प्रॉपर्टी होगी। दूसरी प्रॉपर्टी क्या है, जो हमारा लैप्लास इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा वो हमारा जो फ्लो होगा वो कैसा फ्लो होगा, इरोटेशनल फ्लो होगा। तो thank you watching this video दोस्तों, आप ऐसा एग्जाम में लिख सकते हैं। Thank you. अगर आपको वीडियो समझ में आए तो प्लीज चैनल को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।